ये स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी फिट और फाइन होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज की वीडियो में हम exercise 10c का question number 12 से आगे जितने भी क्वेश्चन हैं सभी को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखा, जैसे कि वन सी इलेवन वाला या एक्सरसाइज टेन बी का, तो वो जरूर देख लें, क्योंकि उन्हीं का रिवीजन है ये 10c हमारा, ठीक है। उनका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा वीडियो, या ऊपर आई बटन में क्लिक करके भी मिल जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो हमारा exercise 10c का question number 12 क्या दिया हुआ हमें, in an examination 95% of total examinees pass, यानी कि एक एग्जाम में 95% बच्चे पास हो जाते हैं। तो if the number of failures, यानी कि अगर बच्चे जो फेल होते हैं वो कितने हैं, 28 हैं, तो how many examinees were there, तो टोटल कितने एग्जामिनीज वहाँ पर थे, यानी टोटल कितने एग्जामिनर वहाँ पर थे, कितने बच्चों ने एग्जाम दिया, ये हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। देखो क्या क्या दिया हुआ है वो पहले समझो। 95% बच्चे पास हो गए और हमको पास का नंबर नहीं बताया जा रहा है कि कितने बच्चे पास हुए, ये नहीं बताया जा रहा है। हमको ये बताया जा रहा है कि फेल कितने हुए हैं, तो 28 फेल हुए हैं ये बताया गया है। तो अब आप ये दिमाग लगाओ कि 95% अगर पास हुए तो फेल कितने हुए, कितने परसेंट फेल हुए, 5% ही फेल हुए, टोटल 100% बैठे होंगे एग्जाम देने, तो 95% पास हो गए, तो फेल हुए हमारे 5%। इसका मतलब ये जो हमें 28 दिया हुआ है ना, ये 5% ही दिया हुआ है। समझ में आ गया बात? तो बस यही आपको समझने की देरी थी, एक्स वाई जेड मानने का कोई जरूरत नहीं है, ईजी तरीके से इसको सॉल्व करना है आपको। यानी कि यहाँ पे लिख लो आप सबसे पहले तो question number 12 हमें क्या दिया हुआ है कि 5% जो बच्चे फेल हुए हैं वही हमें दिया हुआ है 28। मैं यहाँ पे डायरेक्ट सॉल्व करूँगा, स्टेटमेंट वगैरह हम कुछ नहीं लिखेंगे क्योंकि exercise 10c में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, इनको आपको एग्जाम में भी सॉल्व करना है, तो स्टेटमेंट कुछ नहीं, बस आपको सॉल्व करना आना चाहिए, जो आपको एक्सरसाइज टेन ए और टेन बी में मैंने सिखा रखा है पहले से, ठीक। तो हमें क्या दिया हुआ है, 5% इक्वल टू 28 दिया हुआ है। बस हमको क्या पता करना है, 100% कितना है, यानी कि टोटल कितने बच्चे वहाँ एग्जाम में बैठे थे। तो 5% इतना दिया हुआ है, 100% निकालने के लिए आपको पता ही क्या करना पड़ेगा, 28 डिवाइड में 5 आ जाएगा और मल्टीप्लाई हो जाएगा 100 से, तो ये फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, ये जीरो उतर जाएगा कट होने के बाद। अब हमारे पास क्या बच गया, डिनोमिनेटर में तो क्लियर हो गया, न्यूमरेटर में 28 मल्टीप्लाई 2 है, तो 28 टू जा कितना होता है, 56 होता है, और ये जीरो का जीरो उतर जाएगा। यानी कि टोटल कितने एग्जामिनीज वहाँ बैठे हुए थे, 560 बैठे हुए थे। मेन है ये समझना कि हमें क्वेश्चन में दिया क्या जा रहा है, क्या क्लू दिया गया है और किस क्लू के थ्रू हम बनाते हैं। तो ये अगर आप समझ जाएंगे तो ये तो फिर सॉल्व करना बहुत ईजी है। तो इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था question number 12 को। आइए देखते हैं 13 में क्या दिया हुआ है। तो 13 में हमसे कहा जा रहा है ये fruit seller had some apples, एक फ्रूट सेलर के पास क्या है, कुछ एप्पल्स थे, तो he sell 40% of them and still has 420 apples, यानी कि उसने क्या किया, जितने भी टोटल एप्पल थे उसका 40% बेच दिया और उसके बाद 420 एप्पल उसके बाद अभी भी बचे हुए हैं। तो how many apples he had in all, तो उसके बाद टोटल कितने एप्पल थे। तो देखो यहाँ पर हमें इस टाइप से दिया हुआ है, हिंट तो दे दिया है, लेकिन इतना भी आपको हिंट में भी जाने की जरूरत नहीं है। साफ देखो 40% बेच दिया है, इसका मतलब बचा कितना होगा, 60% बचा होगा, क्योंकि टोटल 100% होता है, ये हमेशा दिमाग में बैठा कर चलें, ठीक है। 40% बेचा, बच गया 60%, यानी कि 60% ही हमें इतना दिया हुआ है, ठीक है। एक्स वाई जेड मानने की जरूरत नहीं है, बस आप यहाँ पे ये समझ जाओ कि 60% वैल्यू ही हमको दिया हुआ है 400।
कितना भैया 420 दिया हुआ है। समझ में आया बात ना कि जो बचा हुआ है वो है 60% और कितना बचा हुआ है तो 420, यानी कि 60% इक्वल टू 420। आपको टोटल बताना है कि उसके पास स्टार्टिंग में कितना एप्पल था, ठीक है। तो यानी कि 100% एप्पल आपको यहाँ पे बताना है। 100% निकालने के लिए 420 जो है उसको उधर ही लिखेंगे, 60 को उधर डिवाइड में ला देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे हम 100 से, तो हमें 100% पता चल जाएगा। ये जीरो से ये जीरो कट हुआ, ये सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, नीचे क्लियर हो गया हमारा। ऊपर में ये जीरो और सेवन मिलके सेवेंटी बन जाएंगे और मल्टीप्लाई टेन से है, यानी कि seventy multiply ten equal to seven hundred हो जाएगा। इसका मतलब उस फ्रूट सेलर के पास स्टार्टिंग में सेवन हंड्रेड एप्पल थे। कौन सा ऑप्शन है हमारा सेवन हंड्रेड, कहाँ गया, सी है इसका ऑप्शन। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही दिया हुआ है हमें। इस तरीके से आप बिना एक्स वाई जेड मान ही सॉल्व करें, बस मेन कॉन्सेप्ट समझे कि हमें क्या दिया हुआ है। आइए question number 14 देखते हैं क्या दिया हुआ है हमें। question number 14 में हमसे कहा जा रहा है the value of a machine depreciate 10% annually. एक मशीन का जो वैल्यू है वो हर साल 10% कम हो जाता है। सेम टू सेम क्वेश्चन हमने अभी आपको कल ही बताया था एक्सरसाइज टेन बी वाले में, वही हमको यहाँ पे दिया हुआ है कि मशीन का वैल्यू जो है 10% हर साल कम हो रहा है। तो अगर प्रेजेंट वैल्यू 25,000 तो what be its value after 1 year, तो एक साल बाद उसका वैल्यू कितना हो जाएगा। तो अभी प्रेजेंट वैल्यू इतना है, इसका बस 10% निकालिए और माइनस कर दीजिए। तो इसका 10% निकालने का भी शॉर्टकट तरीका क्या है, किसी भी नंबर का जब 10% निकालना रहता है ना, तो अगर लास्ट में जीरो है तो एक जीरो को कट कर दें, अगर कोई भी जीरो नहीं है तो एक नंबर के बाद डेसिमल लगा दें, वही उसका 10% हो जाता है। समझ में आया बात। तो यहाँ पर आप इसका 10% निकालिएगा। सेम ये वाला क्वेश्चन है हमारा, कहाँ गया, इस टाइप से जो था क्वेश्चन 20 के बाद ही था ये क्वेश्चन हमारा डिक्रीज एनुअली वाला, हाँ 24 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे देखो दिया हुआ है डिप्रिशिएट वाला, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सेम ये 24 अगर आपने समझ रखा होगा तो ये आसानी से सॉल्व हो ही जाएगा। और ये भी बहुत ही ईजी है, बस आपको इसका 25% निकालना है, सॉरी 10% निकालना है इसका और माइनस कर देना है इसमें से, क्योंकि वो डिप्रिशिएट हो रहा है, कम हो रहा है हर साल, तो आपका आंसर आपको मिल जाएगा। खुद से ट्राई कीजिएगा सॉल्व करना। 24 वाले वीडियो का मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप जाके समझ सकते हैं इसको डिटेल में। आइए question number 15 देखते हैं क्या दिया हुआ है हमें। 8% ऑफ ए नंबर इज 6, तो व्हाट इज़ द नंबर, यानी कोई भी नंबर है उसका जो 8% है वो कितना है, 6 है। तो यहाँ पे फिर एक्स वाई जेड आपको नंबर को नहीं मानना है, बस डायरेक्ट हमसे यही कहा गया है कि 8% जो है वो यहाँ पे हमें 6 बताया है, तो वो नंबर कितना होगा टोटल 100% ही होगा। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे इसका 100% बता देना है। तो 100% निकालने के लिए आपको पता ही क्या करना है, सिक्स बाई हो जाएगा एट, मल्टीप्लाई हो जाएगा 100 से, कट कर लेते हैं, ये 4 से कट हो रहा है, 4 टू जा, और ये भी 4 से कट हो रहा है, 4 का टेबल 25 टाइम पे, ये टू वन जा टू हो रहा है, ऊपर टू थ्री जा सिक्स हो रहा है, क्या बच गया 25 मल्टीप्लाई 3 बच गया, यानी कि हो जाएगा ये 75, यानी कि वो नंबर कौन सा है तो 75 है, 75 का ही 8% जो होगा 6 होगा। बस इतना ही आंसर निकल गया। तो एक्स वाई जेड कुछ नहीं मानना, कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए और आपका आंसर आ जाएगा। question number 15 था ये, इसका ऑप्शन कौन सा है 75, सी ऑप्शन है, तो इसका सी जो होगा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, ठीक है। इस तरीके से आपको डायरेक्ट सॉल्व करने हैं इन टाइप से क्वेश्चन को।
उसी तरीके से सिक्सटीन में भी हमको दिया हुआ है कि सिक्सटी परसेंट जो होगा वो किसी नंबर का, sorry sixty percent of four hundred fifty, यानी कि सिक्सटी परसेंट बोल रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी का वो कितना होगा। यहाँ पे ये नहीं बोल रहा है कि सिक्सटी परसेंट जो है वो फोर हंड्रेड फिफ्टी है, हमसे ये पूछ रहा है कि sixty percent of four hundred fifty equal to कितना। तो बस सिक्सटी परसेंट के जगह में सिक्सटी बाई हंड्रेड लिखिए, ऑफ के जगह में मल्टीप्लाई का साइन लगाइए और फोर हंड्रेड फिफ्टी लिख दीजिए और इसको कट पीट करके सॉल्व कर दीजिए। जीरो से जीरो कट हो जाएगा हमारा, फाइव से दोनों कट हो रहे हैं, फाइव से कट कर लेते हैं, फाइव टू जा टेन हो रहा है, ऊपर फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव हो रहा है, टू से अब कट हो रहा है ये दोनों, टू से कट कर लेते हैं, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स और ये जीरो उतर जाएगा। नीचे पूरा क्लियर हो गया, ऊपर में क्या बच गया हमारे पास, थर्टी मल्टीप्लाई नाइन बच गया, ठीक है। तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और ये जीरो, यानी कि सिक्सटी परसेंट फोर हंड्रेड फिफ्टी का कितना होगा, टू हंड्रेड सेवेंटी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर में ये भी सी दिया हुआ है, लाइन से सभी का सी आंसर आ रहा है, ठीक। आगे चलते हैं, question number सेवनटीन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन आपको मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। On reducing the value of a chair, एक चेयर का वैल्यू को जब कम किया जाता है सिक्स परसेंट तो it becomes rupees six hundred fifty eight. तो दो ओरिजिनल वैल्यू जो है वो कितना है चेयर का। तो इस टाइप से एक क्वेश्चन था, मैंने शायद आपको लास्ट वीडियो में बताया था ग्रोस वैल्यू वाला, फ्रूट वाला, अच्छा इसी में तो बताया था ग्रोस वैल्यू कहाँ गया, चलिए सर मेरे को लगता है लास्ट वाले वीडियो में मैंने बताया था आपको ग्रोस वैल्यू वाला, हाँ टेन नंबर का क्वेश्चन था, तो वही वाला सेम क्वेश्चन है यहाँ पे। चलिए फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ कि मान लो कि उसका जो ओरिजिनल वैल्यू होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा, तो उसको क्या किया जा रहा है, रिड्यूस किया जा रहा है सिक्स परसेंट, यानी कि हंड्रेड में से सिक्स परसेंट कम करने के बाद इतना उसका वैल्यू हो जा रहा है उस चेयर का, ठीक है। यानी कि अगर स्टार्टिंग में हम मानते हैं उसका हंड्रेड परसेंट है तो हंड्रेड में से सिक्स अगर हम माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा, नाइन्टी फोर परसेंट बच जाएगा। तो यही हमसे कह रहा है कि नाइन्टी फोर परसेंट जो वैल्यू है ना वो हमको दिया हुआ है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट। बस ये आपको समझना था जो मैंने समझा दिया, यहाँ से आपको बस हंड्रेड परसेंट उसका निकाल देना है कि हंड्रेड परसेंट कितना होगा। तो hundred percent equal to six hundred fifty eight divide में ये नाइन्टी फोर आ जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड। आइए इसको कट कर लेते हैं, नाइन और फोर हो रहा है हमारा ट्वेल्व, ठीक है, सॉरी थर्टीन हो रहा है, नाइन और फोर थर्टीन, तो ये कट नहीं हो रहा है यहाँ पर, हम टू से कट करना शुरू करेंगे छोटे छोटे नंबर से, टू टू एट जा टू फोर जा एट हो जाएगा, बच गया वन, ये इधर चल जाएगा, सेवन, ये टू का सेवन टाइम में फोर्टीन हो जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन। ऊपर में देखते हैं कितना है, तो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, टू टू जा फोर हो जाएगा, यहाँ पर वन बच गया, वो इधर चल जाएगा, इसे एटीन बना देगा, तो टू नाइन जो हो जाएगा हमारा एटीन, ये भी कट हो गया, क्या बच गया हमारे पास, three two nine by forty seven multiply hundred, इतना बच गया। फिर से कट करते हैं, लेकिन यहाँ पर तो अब ये टू से भी कट नहीं हो रहा, थ्री से भी कट नहीं हो रहा है, तो हम देखते क्या है ये दोनों जब किसी भी कट नंबर से कट नहीं हो रहे हैं छोटे बड़े नंबर से, तो हम क्या करते हैं, क्योंकि देखो सेवन के टेबल में भी नहीं आता, एट के टेबल में भी नहीं आता, फाइव में भी नहीं आता, सिक्स में भी नहीं आता, किसी भी नहीं आता है। तो हम एक काम करेंगे, जब इस टाइप से कभी भी आपका फंसे ना तो सबसे पहले चेक करो कि क्या ये दोनों नंबर आपस में डिविजिबल है कि नहीं है। अगर ये दोनों डिविजिबल है तो खेल खत्म, वहीं पर आपका आंसर आ जाएगा। तो इसी नंबर से हम इसको डिवाइड दे के देखते हैं, यानी कि फोर्टी सेवन का टेबल चेक करते हैं हम कि ये नंबर आता है कि नहीं। तो फोर्टी सेवन को मान लेते हैं फिफ्टी और इसको मान लेते हैं थ्री हंड्रेड, तो फिफ्टी के टेबल में थ्री हंड्रेड कितने टाइम पे आता है, सिक्स टाइम पे आता है ना, तो इसका भी हम लोग लगभग सिक्स टाइम पे आ जाना चाहिए आंसर। फोर्टी सेवन मल्टीप्लाई सिक्स करेंगे हम तो कितना होता है, सिक्स सेवन या फोर्टी टू का टू, कैरी हो गया फोर, थोड़ा सा आप भी देखते रहिए, कैरी हो गया फोर, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर और फोर हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो सिक्स टाइम पे तो नहीं आएगा, सेवन मतलब छोटा हो गया इससे, सेवन टाइम पे चेक कर लेते हैं। तो forty seven multiply seven, seven seven जा फोर्टी नाइन का नाइन, कैरी हो गया फोर, सेवन फोर जा हमारा कितना होता है ट्वेंटी एट और फोर हो जाएगा हमारा थर्टी टू, यानी बिल्कुल ये दोनों जो नंबर है ना वो डायरेक्ट कट हो जाएंगे, यानी ट्वेंटी फोर्टी सेवन का वन जा फोर्टी सेवन हो जाएगा और ऊपर फोर्टी सेवन सेवन जा हमारा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन होता है। यहाँ पे हमने टेबल निकाल लिया उसका, तो बस आपका आंसर आ गया कि seven multiply hundred equal to seven hundred. इसका मतलब जो उसका वैल्यू था स्टार्टिंग में उस चेयर का वो कितना था, तो सेवन हंड्रेड रुपीज़ था। इस तरीके से आप इसको फाइंड कर सकते हैं। अगर कट होता नहीं छोटे नंबर से तो स्टार्टिंग में भी कट कर सकते थे आप, अदरवाइज आपको डायरेक्ट भी कट करना आना चाहिए। इस तरीके से आप इसको डायरेक्ट कट करेंगे। ये हो गया question number twenty seven, sorry twenty seven बोल रहा हूँ, सेवनटीन। अब चलते हैं question number एटीन के पास। Question number एटीन क्या कह रहा है हमसे, seventy percent of student in school are boys, यानी कि एक स्कूल में टोटल जितने भी स्टूडेंट हैं, यानी हंड्रेड परसेंट टोटल स्टूडेंट हैं, उसमें से सेवेंटी परसेंट कौन है, बॉयज़ हैं। तो if the number of girls two hundred forty, यानी कि जो लड़कियां हैं वो कितनी हैं, टू हंड्रेड फोर्टी हैं, तो how many boys are there in the school, तो बॉयज़ कितनी हैं स्कूल में ये बताना है हमको। तो सबसे पहले तो यहाँ पे ध्यान दो कि नंबर हमें किनका दिया गया है, गर्ल्स का दिया गया है कि टोटल कितने गर्ल्स हैं टू हंड्रेड फोर्टी। तो अब ये दिमाग लगाओ कि वो कितने परसेंट हैं, तो सेवेंटी परसेंट बॉयज़ हैं, तो गर्ल्स कितनी होंगी, थर्टी परसेंट होंगी, क्योंकि टोटल हंड्रेड परसेंट होता है, तो हंड्रेड में सेवेंटी माइनस करेंगे कितना आएगा, थर्टी ही आएगा। इसका मतलब थर्टी परसेंट हमें दिया हुआ है two hundred twenty four, sorry two hundred forty. यहीं पे मैं आपको सॉल्व करके इसको बता देता हूँ, बहुत ईजी तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा हमारा। एटीन नंबर का क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है, थर्टी परसेंट जो गर्ल हैं वही हमारे टू हंड्रेड फोर्टी, और हमको बताना है नंबर ऑफ बॉयज़, यानी कि नंबर ऑफ बॉयज़ कितना है, सेवेंटी परसेंट है, तो थर्टी परसेंट इतना दिया हुआ है, सेवेंटी परसेंट निकालना है। तो तरीका क्या है, टू हंड्रेड फोर्टी का टू हंड्रेड फोर्टी रहेगा, थर्टी इधर डिवाइड में आ जाएगा, और हमको क्या करना है, सेवेंटी परसेंट निकालना है, तो मल्टीप्लाई कर देंगे हम सेवेंटी से। जब हमको टोटल निकालना रहता था ना हंड्रेड परसेंट, तब हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते थे, लेकिन यहाँ पे हमको नंबर ऑफ बॉयज़ केवल पूछा है, टोटल स्टूडेंट नहीं पूछ रहा है, तो हम सेवेंटी परसेंट अगर निकालना है तो मल्टीप्लाई कर देंगे सेवेंटी से। बस इसको सॉल्व कर दो और आपका आंसर रेडी है। जीरो से जीरो कट हो गया, थ्री वन जा थ्री, थ्री का टेबल में एट टाइम पे आता है हमारा ट्वेंटी फोर, तो ये जीरो उतर जाएगा, ठीक है। सेवन एट जो हमारा हो जाता है फिफ्टी सिक्स और ये जीरो उतर जाएगा, तो फाइव हंड्रेड जो सिक्सटी है वो टोटल नंबर ऑफ क्या है, गर्ल्स हैं उस स्कूल में। ऑप्शन दिया है कि नहीं दिया है, कौन सा था एटी नंबर क्वेश्चन का, बी बिल्कुल दिया हुआ है, बी नंबर में फाइव हंड्रेड सिक्सटी ऑप्शन यहाँ पर हमें ये स्टार्टिंग में ही दिया हुआ है ऑप्शन इसका फाइव हंड्रेड सिक्सटी। तो इस तरीके से आपको निकालना है, यानी समझना है कि आपको दिया क्या गया है, वहाँ पे जो नंबर दिया है ना उसको दिमाग में लाइए कि वो कितना परसेंट दिया हुआ है, ठीक। तो आपसे जो भी फिर परसेंट पूछेगा आपको पता चली जाएगा। आगे चलते हैं question number नाइनटीन में। Question number नाइनटीन में हमसे बोला जा रहा है if eleven percent of a number exceed seven percent of the number by eighteen तो द नंबर इज, यानी थोड़ा सा घुमा के इसको कहा जा रहा है, इसको देखो समझना आप अच्छे से कि जो इलेवन परसेंट है किसी नंबर का ना, वो उसी नंबर के सेवन परसेंट से कितना ज़्यादा है, एटीन ज़्यादा है। तो बताइए कि वो नंबर कितना होगा।
तो यहाँ पर हम चलो थोड़ा सा एक्स वाई जेड मान के आपको समझा देते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करना है। मान लेते हैं कि वो नंबर एक्स है, तो एक्स का ही जो इलेवन परसेंट है उसको कितना है, एक्स के ही सेवन परसेंट से एट ज़्यादा है, सॉरी कितना एटीन ज़्यादा है। तो हम माइनस करते हैं अगर एक्स के इलेवन परसेंट से एक्स का सेवन परसेंट तो एटीन मिलता है यहाँ पर, ये हमसे कहा जा रहा है। और ये इसको मैं आपको सॉल्व करके बता देता हूँ। मान लेते हैं वो नंबर कौन सा होगा, एक्स होगा। तो हमसे क्या कहा गया है कि इलेवन परसेंट जो एक्स का है ना वो ज़्यादा है सेवन परसेंट उसी एक्स के, सेवन परसेंट ऑफ एक्स है तो कितना ज़्यादा है, एटीन ज़्यादा है, ये हमसे कहा जा रहा है। तो बस यहाँ पे इसको आप सॉल्व करो और आपका आंसर रेडी है। इलेवन परसेंट को हम इलेवन बाई हंड्रेड लिखेंगे, ऑफ की जगह में मल्टीप्लाई का साइन और एक्स माइनस सेवन के परसेंट की जगह में सेवन बाई हंड्रेड हो जाएगा, मल्टीप्लाई ऑफ की जगह में और ये एक्स इक्वल टू एटीन, तो ये हो जाएगा हमारा इलेवन एक्स हो जाएगा मल्टीप्लाई होने के बाद नीचे में हंड्रेड माइनस का साइन, ऊपर में हो जाएगा सेवन एक्स, सेवन और एक्स मल्टीप्लाई होने के बाद और नीचे में हंड्रेड इक्वल के उस साइड में हमारे पास एटीन है, हंड्रेड और हंड्रेड का एलसीएम कितना हो जाएगा, यानी कि डिनोमिनेटर सेम है तो हम क्या करते हैं न्यूमरेटर केवल माइनस कर देते हैं, नीचे हो जाएगा हमारा हंड्रेड, ऊपर में eleven x minus seven x equal to eighteen, ये दिया हुआ है हमें, यहीं पे हम सॉल्व कर लेते हैं, बहुत जगह है हमारे पास। तो ये हो जाएगा इलेवन में से सेवन माइनस होने के बाद कितना फोर एक्स बच जाएगा, यानी कि four x by hundred equal to हमें दिया हुआ है एटीन। तो अब इसको हम इधर ट्रांसफर कर देते हैं, तो फोर एक्स इक्वल टू हो जाएगा हमारा एटीन मल्टीप्लाई हंड्रेड, ये डिवाइड में था इधर आके मल्टीप्लाई में ऊपर में हो जाएगा न्यूमरेटर में। हमको एक्स का वैल्यू पता करना है कि वो नंबर कितना था यही बताना था, तो हम फोर को भी इधर ट्रांसफर कर देते हैं। अभी जो फोर है वो मल्टीप्लाई में है, इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो x equal to eighteen multiply hundred divide by four. Four से एटीन तो कट नहीं हो रहा है, टू से कट हो रहे हैं दोनों, लेकिन मैं चाहता हूँ कि डायरेक्ट हम कट कर दें ताकि काम आसान हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा टू के टेबल, सॉरी फोर के टेबल से हम फोर वन या फोर करते हैं और फोर के टेबल में ट्वेंटी फाइव टाइम पे हमारा हंड्रेड हो जाता है। इस तरीके से आप डायरेक्ट कट करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक। तो एक्स इक्वल टू आपका हो जाएगा एटीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, इसका मल्टीप्लाई कीजिए और आपका आंसर रेडी है, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो को एडजस्ट कर लेता हूँ मैं ताकि क्लियर है। हम्म, अब क्लियर हो गया। तो फाइव एट जा फोर्टी का जीरो कैरी हो गया फोर, फाइव वन जा फाइव और फोर नाइन, टू एट जा हमारा हो जाएगा सिक्सटीन का सिक्स कैरी हो गया वन, टू वन जा टू और वन थ्री, तो ये उतर जाएगा जीरो, नाइन और सिक्स हमारा फिफ्टीन का फाइव कैरी हो गया वन और ये थ्री और वन फोर, यानी कि फोर हंड्रेड फिफ्टी जो होगा वो नंबर होगा। ऑप्शन दिया है कि नहीं, बिल्कुल दिया है, ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पे हमें दिया हुआ है फोर हंड्रेड फिफ्टी, तो इसका ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही है। इस तरीके से आपको question number नाइनटीन सॉल्व करना था, थोड़ा सा ये लॉन्ग था, थोड़ा सा समझने की देरी थी इसमें भी, ठीक है। आइए question number ट्वेंटी समझाते हैं आपको। question number ट्वेंटी में क्या दिया हुआ है, if thirty five percent of a number added to thirty nine, यानी कि एक नंबर के थर्टी फाइव परसेंट में हम जब थर्टी नाइन ऐड करते हैं तो इज़ द नंबर इटसेल्फ, तो हमें क्या मिल जाता है, वही नंबर आंसर मिल जाता है। यानी कि जो भी नंबर है उसका थर्टी फाइव परसेंट में अगर हम थर्टी नाइन नंबर को ऐड कर देते हैं तो हमें वही नंबर जो है ना ओरिजिनल नंबर वो हमें मिल जाता है। तो बताइए वो नंबर कितना है। इसका मतलब आपको समझा रहा हूँ मैं लिख के, आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। question number ट्वेंटी, यानी कि एक नंबर मान लेते हैं हम एक्स है, तो थर्टी फाइव परसेंट ऑफ एक्स में जब हम ऐड करते हैं ना थर्टी नाइन, तो हमें वही नंबर मिलता है, यानी कि एक्स मिल जाता है। ये हमसे यहाँ पे कहा जा रहा है। अब इसी क्वेश्चन को आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। तो ये थर्टी फाइव बाई हंड्रेड हो जाएगा परसेंट की जगह में, मल्टीप्लाई एक्स हो जाएगा, plus thirty nine equal to x हमारे पास पहले से है, ठीक है। आइए जल्दी से सॉल्व करते हैं इसको। ये हो जाएगा थर्टी फाइव एक्स, ठीक है, नीचे में हमारे पास हंड्रेड है ही, प्लस में हो जाएगा थर्टी नाइन और इक्वल के उस साइड एक्स है ही हमारे पास। ये ट्रिक मैंने आपको बता दिया है, इसका इससे मल्टीप्लाई कीजिए। जब इस तरीके से एक फ्रैक्शन और एक होल नंबर आए तो मैं हर वीडियो में आपको बताते चल रहा हूँ, जहाँ पर भी इस टाइप से सिचुएशन आता है कि आप ज़्यादा एलसीएम वगैरह में चक्कर में मत फंसिए, उसमें टाइम वेस्ट होता है। इसका डिनोमिनेटर का इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए और ऐड का साइन है, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन लगा दीजिए इस तरीके से। ये हो जाएगा थर्टी फाइव एक्स पहले से जो है ऊपर में, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन लग जाएगा और इसका इससे मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा थ्री नाइन, और ये जब मल्टीप्लाई होगा तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई होना है कि दो जीरो बस बढ़ जाएगा और नीचे में हमारे पास हंड्रेड है उसको हमको लिखना पड़ेगा, इक्वल के उस साइड जो एक्स है वो रहेगा ही। अब आप क्या करो, इसको इधर ट्रांसफर कर दो, ठीक है, हंड्रेड को इस साइड ट्रांसफर कर देते हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा thirty five x plus three nine double zero equal to, इधर ये हंड्रेड है, इधर ट्रांसफर होकर के मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे डिवाइड में इधर मल्टीप्लाई में हंड्रेड का एक्स में मल्टीप्लाई होगा तो हंड्रेड एक्स आ जाएगा हमारा। अब हम क्या करते हैं, एक्स एक्स को एक साइड कर लेते हैं, नंबर को एक साइड रहने देते हैं, थर्टी फाइव को इस साइड ट्रांसफर कर लेते हैं, तो हो जाएगा हमारा three nine double zero equal के उस side hundred x minus thirty five x, ठीक है, हंड्रेड में से थर्टी फाइव माइनस होगा तो कितना आ जाएगा हमारा सिक्सटी फाइव एक्स हो जाएगा और इधर हमारे पास थ्री नाइन डबल जीरो है ही। अब क्या करते हैं हम, एक्स वैल्यू हमें फाइंड करना है, वो नंबर पता करना है कौन सा है, तो हम इस सिक्सटी फाइव को भी इधर ट्रांसफर कर देते हैं, तो ये हमारा कितना हो जाएगा three nine double zero divide by sixty five, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, इक्वल टू एक्स, इस तरीके से। बस इसको आप क्या करो, सॉल्व करो और आपका आंसर रेडी है। आइए जल्दी से कट कर लेते हैं, फाइव से कट हो रहा है, फाइव वन जा फाइव और ये फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसको थर्टीन से भी कट कर सकते थे, थर्टीन थ्री जा होता है थर्टी नाइन, थर्टीन फाइव से, चलिए हमने फाइव से कट कर लिया, कोई गलत नहीं है, आप आगे भी कट कर सकते हैं थर्टीन से, तो इतना हो जाएगा। ऊपर में हमारे पास फाइव सेवन जा हो जाता है थर्टी फाइव, बच गया फोर, फोर इधर चल जाएगा तो ये बन जाएगा फाइव एट जा फोर्टी और ये जीरो का जो जीरो उतर जाएगा यहाँ पे। अब उसके बाद देखो यहाँ पे अब थर्टीन से कट करना पड़ेगा क्योंकि थर्टीन हमारा प्राइम नंबर है, तो थर्टीन वन जा थर्टीन और थर्टीन सिक्स जा हो जाएगा सेवेंटी एट और ये जीरो का जीरो उतर जाएगा, यानी एक्स इक्वल टू कितना हमारा आंसर आ गया, सिक्सटी आ गया। तो सिक्सटी इक्वल टू एक्स लिखो या एक्स इक्वल टू सिक्सटी लिखो, बात एक ही है। इसका मतलब कि जो वो नंबर है वो कौन सा है, वो सिक्सटी है। ऑप्शन दिया है कि नहीं दिया है, कौन सा बनाते हैं हम, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन बनाते हैं, बिल्कुल दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सिक्सटी, तो इसका ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो बिल्कुल सही होगा। आइए question number ट्वेंटी वन भी देखते हैं क्या दिया हुआ है हमें। question number ट्वेंटी वन में हमसे कहा जा रहा है कि in an examination it is required to get thirty six percent to pass, यानी कि एक एग्जामिनेशन में टोटल परसेंट में से थर्टी सिक्स परसेंट अगर कोई बच्चा ले आता है तो वो पास हो जाता है। तो a student gets one hundred forty five marks and fail by thirty five marks, यानी कि एक बच्चा ने वन हंड्रेड फोर्टी फाइव तो ले आया स्टूडेंट ने, लेकिन थर्टी फाइव मार्क्स से वो फेल हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि 145 जो है ना वो 35 को अगर हम इन दोनों को ऐड करते, अगर वो 35 और ले आता तो वो पास हो जाता, यानी कि 36% ले आता। समझ में आया बात ना। तो द मैक्सिमम मार्क्स हमको बताना है कि टोटल जो है 100% जो मार्क्स है वो कितना है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा माइंड लगाना पड़ेगा। देखो क्या बोल रहा है, 36% में पास होता, ठीक है, लेकिन वो लाया कितना, 145 मार्क्स लाया, लेकिन 35 मार्क्स से वो फेल हो गया। इसका मतलब अगर 35 मार्क्स और ले आता तो वो पास हो जाता। और पास कब होता? जब 36% आता। तो इसका मतलब हम इसमें 145 में अगर 35 को ऐड कर देते हैं तो पासिंग नंबर बन जाएगा, और पासिंग नंबर कितना है? 36% है, तो 36% ही हमें मिल जाएगा वहाँ पे। और 36% जब हमको पता चल जाएगा कितना है तो 100% निकालना है, क्योंकि हमें यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स पूछा है, टोटल मार्क्स पूछा है। आइए सॉल्व करते हैं जल्दी से। हम यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं, बहुत जगह है हमारे पास। मैंने हमेशा आपसे कहा है ना कि पेज को आप जितना से ज़्यादा हो सके यूज़ करें, पूरा का पूरा पेज यूज़ करें, ताकि कम से कम को ट्रीज़ को काटा जाए और हम इन्वायरमेंट को सेव करने में अपना भी थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन कर सकें। ठीक है, तो पेज से पेज सेव करना भी एक इन्वायरमेंट को कंट्रीब्यूशन दिया जाता है। ठीक है, इस तरीके से भी आप कई छोटी छोटी चीज़ों से भी इन्वायरमेंट को सेव कर सकते हैं। तो हम यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं, बहुत जगह हमारे पास। 21 नंबर में हमको बताया क्या गया था कि वो जो बच्चा है वो 36% नहीं ला पाता है, 145 लाता है और 35% से फेल हो जाता है। इसका मतलब ये 36% जो होगा वो कितना होगा, 145 प्लस 35 होगा। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा मैक्स जो पासिंग मार्क्स है वो बन जाएगा। तो 36% इक्वल टू हो जाएगा हमारा फाइव फाइव टेन का जीरो, कैरी हो गया वन, थ्री और वन फोर और फोर एट, और ये वन उतर गया। यानी कि जो पासिंग मार्क्स है ना 36% वो कितना है, 180 मार्क्स है। समझ आ गया। और हमसे मैक्सिमम मार्क्स पूछा है, यानी कि 100% पूछा है, तो 100% इक्वल टू हो जाएगा हमारा 180, 36 इधर आ जाएगा डिवाइड में और मल्टीप्लाई हो जाएगा 100 में। इस तरीके से आपको इसका 100% मिल जाएगा। तो एटीन वन जा एटीन होता है, जीरो उतर जाएगा, एटीन टू जा होता है हमारा 36, डायरेक्ट कट करते हैं, टू वन जा टू हो जाएगा, ऊपर में टू फाइव जा टेन, तो कितना बन गया हमारा, नीचे तो डिनोमिनेटर क्लियर हो गया, ऊपर मल्टीप्लाई फाइव मल्टीप्लाई हंड्रेड हो गया, यानी कि 500 इसका आंसर हो जाएगा। मैक्सिमम मार्क्स जो होगा वो 500 होगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमें यहाँ पे सी में दिया हुआ है। ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही है। मैक्सिमम मार्क्स जो होगा वो इस एग्जाम का 500 होगा। मेन आपको ये समझना था कि ये जो हमें नंबर्स बच्चे का दे रहा है, घुमा रहा है ना, वो क्यों दिया जा रहा है, ताकि हमें पता चल सके कि मैक्सिमम मार्क्स जो है पासिंग वाला मार्क्स वो कितना है, क्योंकि परसेंट दिया हुआ था पासिंग मार्क्स का 36, तो इस नंबर को ऐड करेंगे तो हमें पासिंग मार्क्स मिल जाएगा। तो बस 36 इक्वल टू 180 हमें दिया हुआ था, और यहाँ से आप 100% निकाल लें। आइए question number 22 क्या है वो भी समझ लेते हैं थोड़ा सा। लास्ट क्वेश्चन हमारे इस एक्सरसाइज का, ये नंबर डिक्रीज बाई 40%, एक नंबर जो है 40% कम हो जाता है, ठीक है, उसी नंबर का यानी 40% अगर हम कम कर देते हैं तो 135 मिलता है। तो बताइए कि वो नंबर कितना है, ये हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सेम उसी तरीके से, यानी कि मान लेते हैं कि हम नंबर कौन सा है, नंबर है हमारा एक्स, तो एक्स में से जब हम माइनस करते हैं ना 40% किसका, तो 40% ऑफ एक्स ही जब हम माइनस करते हैं तब हमें कितना मिलता है, 135 मिलता है। ये हमसे क्वेश्चन में कहा जा रहा है। बस इसी को आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर जो होगा वो मिल जाएगा आपको। एक्स में से ही माइनस कर दीजिए, डिक्रीज कर दीजिए 40% ऑफ एक्स, तो 135 है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, x minus forty by hundred multiply x equal to one hundred thirty five. अब इसको बस आप सॉल्व कीजिए और आपका आंसर रेडी है। एक स्टेप मैं कर देता हूँ लास्ट, एक्स माइनस फोर्टी का एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो फोर्टी एक्स हो जाएगा, divide by hundred equal to one hundred thirty five. अब सेम टू सेम जैसे मैंने यहाँ पे ट्वेंटी नंबर वाला बताया था ना, बस यहाँ पे माइनस का साइन है, यहाँ पे प्लस का साइन था, उसी तरीके से ये वाला आप सॉल्व कर लीजिएगा खुद से। बस इसी को आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर मिल जाएगा आपको। अगर कोई भी डिफिकल्टीज होती हैं तो कमेंट बॉक्स खुला है, वहाँ पर आप आकर के मुझसे पूछ सकते हैं। किसी भी चैप्टर का वीडियो चाहिए अगर आपको नहीं मिल रहा तो वहाँ से भी आप आकर मुझसे ले सकते हैं, या फिर अगर मैंने नहीं बनाया तो वहाँ पर आप मुझसे बता सकते हैं कि सर इस चैप्टर का वीडियो बना दीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.